हेलो बच्चों, मैं आराधना वर्मा आप लोगों का मेरे YouTube channel Hindi ki padhaai पर स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज हम लोग कक्षा तीन की Hindi पुस्तक Rimjhim 3 का पाठ नंबर बारह, JAB MUJHE SAAMP NE KATA, उसका प्रश्न उत्तर देखने जा रहे हैं। तो मैं अपने YouTube channel Hindi ki padhaai पर आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, नया है चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिएगा। और अगर पिछले किसी भी वीडियो को मिस किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक उपलब्ध है, उसे क्लिक करके पिछले वीडियो को आप देख सकते हैं। यहाँ पे आज हम लोग NCERT में जो भी प्रश्न उत्तर इस पाठ में दिए गए हैं उसको सॉल्व करने जा रहे हैं। तो आइए हम लोग देखते हैं। पेज नंबर 107 पे पहला प्रश्न है, नाना मुझे झाड़ फूक वाले आदमी के पास क्यों ले गए? उत्तर में वो जो बच्चा है उसको उसके नाना झाड़ फूक वाले के पास क्यों ले गए? उत्तर में आप लिखेंगे, नाना ने मेरी उंगली पर नीला निशान देखकर सोचा कि मुझे सांप ने काट लिया है और इसका इलाज केवल तंत्र मंत्र ही है, जैसा कि गांव में प्रायः लोग समझते हैं। अतः वह मुझे झाड़ फूक से इलाज कर, करने वाले आदमी के पास ले गए। अगला प्रश्न है बच्चों, मैं बूढ़े आदमी को क्या बताना चाहता था? लेखक जो थे शंकर जी, वो जब बच्चे थे तो वो बूढ़े आदमी को क्या बताना चाहते थे? मैं बूढ़े आदमी को बताना चाहता था कि मुझे सांप ने नहीं बर ने काटा है, पर वो बता नहीं पा रहा था। अगला प्रश्न है, जब सांप नारियल के खोल में घुस गया तो मैंने क्या किया था? मैंने ऐसा क्यों किया था? तो लेखक ने क्या किया था और ऐसा जो किया था वो क्यों किया था, वो, वो भी आपसे पूछा जा रहा है। तो आप उत्तर में लिखेंगे, जब ना सांप नारियल के खोल में घुस गया तो मैंने उसे एक पत्थर से बंद कर दिया। कौन, ये कौन बोल रहा है? ये लेखक शंकर बोल रहे हैं। उन्होंने पत्थर से उस नारियल को ढक दिया था। ऐसा मैंने खेल खेल में किया था। फिर जब वह बंद हो गया तो मैंने पकड़ लिया। तो ऐसा वो चूँकि बच्चे थे और वो समझ रहे थे कि सांप से खेला जा सकता है, जो कि बहुत ही गलत बात था। अगला प्रश्न है, क्या बूढ़े आदमी ने सचमुच मेरा इलाज कर दिया था? तुम ऐसा क्यों सोचते हो? तो पहले तो आपको बताना है क्या इलाज किया था। अगर नहीं, आप सोचते हैं इलाज नहीं, तो क्यों? उस बूढ़े आदमी ने मेरा इलाज नहीं किया था, ऐसा लेखक कह रहे हैं, क्योंकि मुझे सांप ने नहीं बर ने काटा था, उसको तो सांप ने काटा ही नहीं था। अगला प्रश्न है बच्चों, मुझे असल में सांप ने नहीं काटा था, फिर भी मैंने अपनी कहानी का नाम जब मुझको सांप ने काटा क्यों रखा? तो लेखक को तो सांप काटा नहीं था, बर काटा था, फिर भी उन्होंने इस पाठ का नाम रखा जब मुझको सांप ने काटा, ऐसा क्यों? अगला प्रश्न है, तुम इससे भी अच्छा कोई नाम सोचकर बताओ बच्चों।
तो इसका उत्तर आप लिखेंगे कि जब पूरी कहानी सांप के काटने पर ही घूमती रहती है, हम कहानी में देखते हैं कि पूरा कहानी में सांप के बारे में ही बताया गया है। हालांकि सांप काटा तो नहीं था, लेकिन ये कहानी पूरी उसी पर बेस्ड है। दादाजी के मन में सांप का भय विद्यमान था, अतः जब लेखक को बर काट लेता है तो उन्हें लगता है कि इसे सांप ने काटा है। सारा घर इस बात से परेशान हो जाता है और आनन फानन में वे झाड़ फूक करने वाले के पास जा पहुंचते हैं। इस कहानी का और भी शीर्षक हो सकता है। कौन कौन सा आप कर सकते हैं? इसका नाम अंधविश्वास रखा जा सकता है, नाना का डर, गांव का डॉक्टर, इस तरह का कोई भी नाम रखा जा सकता है। अगला प्रश्न है बच्चों, मैं बूढ़े को कुछ बताना चाहता था पर बता नहीं सका, क्या तुम्हारे साथ भी ऐसा हुआ है? तो लेखक बताना चाहते थे उस बूढ़े को, पर वो बता नहीं पा रहे थे। तो लेखक पूछ रहे हैं कि क्या इस तरह की कोई बात तुम्हारे साथ भी कभी हुई है कि तुम बताना चाहो लेकिन तुम बता नहीं पाओ? तो उत्तर में होगा, एक बार मेरे दोस्त से मेरी लड़ाई हो गई थी, मैंने लड़ाई का सारा दोष अपने दोस्त पर मर दिया। ऐसा ये हम अपने मन से लिख सकते हैं, आप कुछ और भी लिख सकते हैं बच्चों। यहाँ पर एक उदाहरण है, उसके माता पिता ने उसे बहुत मारा। उस समय मैं बताना चाहता था कि इसमें मेरा भी दोष है, परंतु पिटाई के डर से नहीं बता पाया या नहीं बोल पाया। अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, क्या तुमने कभी सांप देखा है? तुमने सांप कहाँ देखा? उसे देखकर तुम्हें कैसा लगा? तो आपसे पूछा जा रहा है कि क्या तुमने अपने आसपास कहीं सांप देखा? अगर देखा तो आपको कैसा लगा देखने पर? तो आप कुछ और उत्तर भी दे सकते हैं। यहाँ पर एक उदाहरण दिया हुआ है, आप लिख सकते हैं, मैंने सांप कई बार देखा है। जब हमारी गली में सपेरा का सपेरा सांप का खेल दिखाता है, मैंने तब सांप देखा है, उसे देखकर डर लगता है ना। ऐसा भी लिख सकते हैं आप। या अगर आपके आसपास कभी सांप निकला हो और आप देखे थे तो देखने के बाद आपको कैसा लगा, आप वो भी उत्तर में लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है, अपने घर पर पूछो कि अगर किसी को सांप काट ले तो वे क्या करेंगे? तो आप अपने बड़े माँ से या माता पिता से किसी से ये पूछ सकते हैं। यहाँ पे उदाहरण दिया हुआ है, जैसे कि आपके घर के लोग बता सकते हैं कि घर पर पूछने पर पता चला कि अगर सांप काट ले तो जहाँ सांप काटे उसके नीचे कसकर पट्टी बांध दे ताकि जहर आगे ना बढ़े और तुरंत अस्पताल ले जाना चाहिए। ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है कि विद्यार्थी अपने अनुभव पर भी इसका आंसर दे सकते हैं, तो ये उत्तर अलग-अलग तरीके का हो सकता है। अगला प्रश्न है, कहानी में लड़के को बर काट लेती है। ठीक है, बर का डंक होता है। हाँ, बर का भी डंक होता है। डंक होना मीन्स कि उससे भी लोगों को परेशानी होती है, सूजन होता है, दर्द होता है। कुछ और कीड़ों यानी जंतुओं का नाम लिखो जो डंक मारते हैं। तो इस तरह के और कुछ जो जंतु होते हैं उनका नाम हो सकता है मधुमक्खी, मच्छर, ततैया, बिच्छू, ये सब भी डंक मारते हैं और लोगों को दर्द होता है। अगला प्रश्न है, तुम क्या करोगी अगर तुम्हें या तुम्हारे आसपास किसी को बर काट ले, किसी को चोट लग जाए, किसी आँख में कुछ पड़ जाए, किसी की नाक से खून बहने लगे, तो आप इसका उत्तर इस तरह से दे सकते हैं। किसी लोहे की चीज़ को घिसकर लगा दें या उस पर रगड़ दें, है ना। अगर किसी चीज़ कोई कीड़ा काट लेता है तो हम इस तरह से प्राय कर सकते हैं, इससे डंक निकल जाता है, ऐसा लोग बोलते हैं। यदि नौशादर हो तो भी लगा सकते हैं। नौशादर का मतलब होता है फिटकरी। या तुरंत डॉक्टर के पास जाएं। तो बच्चों इस तरह से हम इलाज कर सकते हैं। दूसरा दूसरा जो है कि अगर किसी को चोट लग जाए तो क्या करना चाहिए। किसी को चोट लग जाए तो तुरंत डिटॉल से धोकर पट्टी बांध दें, फिर हमें डॉक्टर के पास उसे ले जाना चाहिए। अगर किसी के आँख में कुछ पड़ जाए तो क्या करना चाहिए। अगर आँख में कुछ पड़ जाए तो पलक उठा करके हमें ऊपर नीचे करके हिलाना चाहिए, जिससे कि वो वस्तु बाहर आ जाए, या फिर ठंडे पानी से धोना चाहिए। फिर भी ना अगर ठीक हो तो डॉक्टर से मिलना चाहिए। अगला है, किसी की नाक से खून अगर बहने लगे तो पीठ के बल लिटाकर सिर को पीछे की तरफ झुका देना चाहिए, है ना, जिससे कि खून का बहना कम हो जाए। सिर पर ठंडा पानी डालना चाहिए। यदि फिर भी बंद ना हो तो तुरंत हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए। कक्षा अध्यापक की सहायता से लेकर डॉक्टर या नर्स को कक्षा में बुलाकर इन सब बातों पर भी चर्चा की जा सकती है, या फिर जिस तरह से हम लोग अभी प्रश्न का सॉल्व प्रश्न को सॉल्व किए वैसा आंसर आप दे सकते हैं। अगला प्रश्न है, नारियल के खोल जैसी और कौन सी चीज़ों में सांप छिप सकता है। तो कहानी में हम देखे थे कि नारियल की खोल में सांप छुप गया था। इस तरह के और कौन से चीज़ों में सांप छुप सकता है। उत्तर होगा, उत्तर में आप लिख सकते हैं बच्चों, सांप आंगन में पड़े टूटे फूटे बर्तन, खिलौनों, मिट्टी की घड़ोली, पेड़ की खो, पेड़ का जो होता है खो, यानी कि उसमें जो गड्ढा होता है पेड़ में, उसमें छुप सकता है, झाड़ियाँ, पत्तियों की ढेर इत्यादि में छुप सकता है। अगला प्रश्न है, वो खोल अहाते में कैसा पहुंचा, कैसे पहुंचा होगा। किस खोल की बात किया जा रहा है? नारियल की खोल की। तो अहाते में कैसे पहुंचा होगा, ये आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है। आप उत्तर में लिखेंगे, नारियल निकाल कर खोल वहीं फेंक दिया गया होगा, यानी कोई नारियल इस्तेमाल करके खोल को वहाँ गलती से फेंक दिया होगा अहाते में। नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं, उन शब्दों में से कुछ घर से संबंधित है, है ना। घर से संबंधित जो शब्द हैं उन्हीं पर हमें सिर्फ क्या करना है, घेरा लगाना है। तो यहाँ पर हम लोग यहाँ पर डायरेक्ट आंसर देख लेते हैं। ऊपर जो शब्द था उनमें से घर से संबंधित शब्द था अहाता, आंगन, बरामदा, जीना, अटारी, आला, सीढ़ी, छत, रसोई, छज्जा, दालान, टाड़, कमरा, मुंडेर, ये सभी घर से संबंधित शब्द थे। अगला प्रश्न है बच्चों, नीचे लिखे वाक्यों का मतलब बताओ। सांप पास पास की झाड़ी में गायब हो गया। वह चट मुझे गोद में उठाकर भागे। अब बच्चा खतरे से बाहर है। नाना ने इसके उसके लिए बहुत सी चीज़ें भेंट में भेजी। तो इन सब का अर्थ क्या है? तो हमें क्या करना है, थोड़ा सा उसमें चेंज करके लिखना है। इसको चेंज करने पे हो जाएगा, सांप पास की झाड़ी में चला गया, वह जल्दी से मुझे गोद में लेकर भागे। पहला वाला आप देखिए, पहला वाला क्या था? सांप पास की झाड़ी में गायब हो गया, तो इसका मतलब है सांप पास की झाड़ी में चला गया। फिर ख क्या है? वह चट मुझे गोद में उठाकर भागे, तो यहाँ पर है वह जल्दी से मुझे गोद में लेकर भागे। चट मतलब होता है जल्दी से। अब बच्चा खतरे से बाहर है, इसका मतलब क्या निकल रहा है? अब बच्चा ठीक है, उसे कोई खतरा नहीं है। घ क्या है? नाना ने उसके लिए बहुत सी चीज़ें भेंट में भेजी, इसका मतलब निकलता है कि नाना ने उसे बहुत सी चीज़ें उपहार स्वरूप दी। अगला प्रश्न है बच्चों, अलग अलग निशानों से पता चलता है कि बात कैसे कही गई होगी। अब नीचे लिखे वाक्यों में सही निशान लगाओ, अब उन्हें बोलकर देखो। तो कुछ ये जो यहाँ पर पूर्ण विराम और एक्सक्लेमेटरी जो है निशान और साथ ही साथ प्रश्न चिन्ह का, इन सब निशानों को हमें लगाना है कि वाक्यों को देखकर जैसा वाक्य है उस तरह से उसके पीछे हमें हमें लगाना है। तो जैसे कि नानी चीख उठी सांप, तो सांप धीरे धीरे रेंग रहा था। क्या तुम बाजार चलोगी? चुपचाप बैठो, हिलना डुलना मत। तुम्हें ये कहानी कैसी लगी? आहा कितनी मीठी है। तो इन इन सभी वाक्य के पीछे कुछ भी चिन्ह नहीं लगा हुआ है, प्रश्न चिन्ह या विराम चिन्ह कुछ भी नहीं लगा है। तो आगे आंसर में हम इसके पीछे कुछ विराम चिन्ह लगाएंगे। नानी चीख उठी सांप, यहाँ पर ये विस्मय बोधक चिन्ह लगेगा। सांप धीरे धीरे रेंग रहा था, ये साधारण वाक्य है तो यहाँ पर पूर्ण विराम का चिन्ह लगेगा। क्यों, क्या तुम बाजार जाओगी चलोगी? यह एक प्रश्न प्रश्न बोधक वाक्य है, इसलिए इसमें प्रश्न बोधक चिन्ह लगेगा। चुपचाप बैठो, हिलना डुलना मत। चुपचाप बैठो, यहाँ पर ये किसी को आदेश दिया जा रहा है, इसलिए इसमें विस्मयबोधक चिन्ह लगेगा और हिलना डुलना मत, यहाँ पर पूर्ण विराम लगेगा। फिर तुम्हें यह कहानी कैसी लगी, यह एक प्रश्नवाचक शब्द है तो यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह लगेगा। आहा आहा, यहाँ पर विस्मयबोधक चिन्ह लगेगा। उसके बाद कितनी मीठी है, यहाँ पर पूर्ण विराम लगेगा क्योंकि ये साधारण है वाक्य।
तुम लड़के को क्या कहोगे, कारण देकर बताओ। निडर, नादान, होशियार, शरारती, डरपोक या शर्मीला। याद रखो, जब भी आप कोई नाम दे रहे हैं तो आपको याद रखना है कि वह खोल में सांप लेकर भागा था। इसी आधार पर आप उसको इनमें से कोई एक नाम दीजिए। तो आप उत्तर में लिखेंगे, हम उससे नादान कहेंगे, क्योंकि उसे सांप को पकड़ना एक खेल लग रहा था। सांप कितना खतरनाक होता है उसका उसे पता ही नहीं था। वो छोटा बच्चा था, इसलिए वो नहीं जानता था इन बातों को। सांप धीरे धीरे रेंग रहा था। यहाँ धीरे शब्द का दो बार इस्तेमाल किया गया है ना, दो बार इस्तेमाल किया गया। ऐसे ही कुछ शब्द लिखो और उनसे वाक्य बनाओ। तो ऐसे शब्द जो कि दो बार रिपीट किए जाते हैं, वो इस तरह के शब्द हमें लिखना है, जैसे कि चलते चलते, पीछे पीछे, और उनका हमें वाक्य में फिर इस्तेमाल भी करना है। तो चलिए यहाँ देखें हम। चलते चलते, वह चलते चलते गिर गया। पीछे पीछे, तुम मेरे पीछे पीछे कब आए। आगे आगे, वह आगे आगे भाग रहा था। भाग भाग, भाग भाग कर काम किया करो। फिर है मोटे मोटे, यहाँ बड़े मोटे मोटे मच्छर हैं। घसीट घसीट, यह घसीट घसीट कर क्यों चल रहा है। तो बच्चों, उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आएगा और इससे आपको लाभ मिलेगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिएगा, लाइक शेयर और कमेंट कीजिएगा। और अगर आपने पिछले वीडियो को मिस किया है किसी वीडियो को, तो प्लेलिस्ट में कक्षा एक से कक्षा दस की Hindi विषय का सभी पाठ का vyakhya और प्रश्न उत्तर और साथ ही साथ कुछ पाठ के worksheet भी मेरे चैनल पे आपको उपलब्ध मिलेंगे, आप उन सबको देख सकते हैं। धन्यवाद बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।